और प्रभावी वार करना होगा मुझे हनुमान पर पुला बजगा है ये वानर अश्व की मुक्ती है मेरा उद्देश प्रभु श्री राम का काच है मेरा उद्देश जिससे मुझे कोई नहीं डिगा सकता मेरे रहते यर्थ नहीं जाएगा राजकुमार शत्रोगन और पुशकल का योगदान कुछ भी हो जाए कोई भी मेरे सामने आए कोई भी मुझे रोकने का प्रयास करे रांग काच अधूरा गदापी नहीं रहेगा गदापी नहीं रहेगा प्रभू का अश्रोमेध यज्य अवश्य पूर नहोगा प्रभू का अश्रोमेध यज्य अवश्य पूर नहोगा हुगँः पूरोमेध यज्य पूरोमेध है वार्ण थैन्ग वार्ण चर कि पिखातुरे के तिर केंदुरे के वकाराओले दिना कोई साधारन युद्ध नहीं है ये इस भक्त की भक्ती की परिक्षा है ये युद्ध प्रभु श्री राम का कार्य है ये जिसमें असफलता स्रीकार नहीं है मुझे हनुमान की भक्ती अपने प्रभु के प्रती उसकी निश्था उसमें असीम शक्ती का संचार करती है नहीं तो नंदी और वीर्भद्र जैसे महायोधाओं से कोई कैसे युद्ध करे प्रभु श्री राम के काच में कोई बाधा सेह नहीं करूँगा मैं नंदी और वीर्भद्र के पाश्चात कहीं हनुमान मुझ पर तो वार नहीं करेगा हे महादेव अब आप ही अपने शर्नागत भक्त की रक्षा कीजिए नंदी जी और विर्भद्र की पराजाए का आर्थ है कि अब हनुमान को स्वयम महादेव के साथ यूद्ध करना होगा महादेव के त्रिशूल से संघर्ष में तो हनुमान के साथ साथ संपूर्श रिष्टी पर संकट छा गया था अब यदि रुद्र स्वयम रुद्रान से युद्र करेंगे तो नजाने कैसा महा संकट उत्पन हो जाएगा भोले बाबा प्रभू श्री राम द्वारा दिये गए कार्य में असफल हो चुका हूँ मैं राजकुमार शत्रुग्न आहत मुर्चित पड़े हैं और वीर भद्र के हाथो राजकुमार पुश्कर का वध हो गया उन दोनों को सुरक्षित नहीं रख सका मैं किन्तु अब मैं किसी भी मूल्य पर अपने प्रभू को निराश नहीं होने दूँगा यदि उसके लिए मुझे आपसे भी युद्ध करना पड़े तो वो भी निसंकोच करूँगा मैं उचेत है हनुमार तुम अपने धन का पालन करो किन्तु मैं भी वचन बद हूँ अपने भक्त की रक्षा के लिए अर्थात सुरक्षित हूं मैं सोयम रुद्र के समक्ष कहां टिक सकेगा ये रुद्रांश एक दूसरे सम शिव शिव अन्शा चिन्तित सब चित मन आशंका उत स्रिष्टी संहारत शक्ती इत बल के पर्याय की भक्ती उत खड़े रोत्र रूत्र त्रिलोचन इत स्रिष्टी के संकट मोचन असमन जस्म पड़े का पिराई शिव का पिशतू बन अकुलाई भोले बाबा हनुमान का नमन स्विकार करे प्रभु अपने धर्म और करतव्य का निर्वाह करने मैं आपके समक्ष प्रस्तुत हूँ नियती के समक्ष हम दोनों विवश है हनुमान अब जो होना है वो तो होकर ही रहेगा अपने प्राण देकर भी प्रभु श्री राम के यग्य के अश्व की रक्षा करना मेरा परम धर्म है मी स्वार्भाव से अपने भल और बुद्धी से धर्म के मार्ग में आने वाले सभी अवरोदों को दूर किया है तुमने कि तुम क्या मुझसे युद्ध कर सकोगे तुम कि अपने अस्तर उठाओ हनुमान और युद्ध प्रारम करो कि यह क्या करने जा रहा था मैं मेरे पिता तुल्य हैं आप आप तो मेरे गुरू हैं मेरे प्रभू हैं आप मैं भला आपसे कैसे युद्ध कर सकता हूँ रुज्जाव हनुमान पीछे जाने का अर्थ होगा पर आज है स्विकार करना यदि वास्तम में अपने गुरू का सम्मान करते हो हनुमान तो मेरे शिष्य होने के नाते पीछे हटने के पूर्व एक बार खुना विचार कर लो परंतू किन्तू परंतू का नहीं ये समय युद्ध का है हनुमान युद्ध में केवल तोरे का प्रदर्शन किया जाता है भावुकता का नहीं प्रहार का परियोकता प्रहार से दिया जाता है याचना से नहीं ऐसा क्यों कर रहे है प्रभू हनुमान को स्वेहम युद के लिए क्यों उक्सा रहे है प्रभू तुम्हारे प्रभू ने तुम पर विश्वास किया है उनके विश्वास का मान रखो हनुमान आगे बढ़ो और अपने पौरुस का परीचे दो बच्रंगी भीर्टा से युद्ध कर अपना महा योद्ध हुकारा जाना सार्थक करो महावीर प्रभू सेवा का उत्करश उधारन प्रस्तुत कर प्रभू का महान सेवा कहलाना सार्थक करो राम भग धनुबाद स्वामी जो युग युगांतर में नहीं हुआ वो आज क्यों होने जा रहा है देवी जो घटना पूर्व नियत है उसे कोई नहीं चाल सकता वो तो घटित होकर ही रही स्वामी प्रभू और भगत का पिता और पुत्र का रूद्र और रूद्रांश का कैसा अनिश्टकारी युद्य ही क्या परिनाम होगा इस युद्य का स्रिष्टी में कुछ भी कभी अकारण नहीं हो तब यह इस संसार को इस युद्य से बहुत बड़ी सीख मिलने वाली है रात्री के बाद ही दिवस आता है अशुप के बाद ही शुब का संचार होता है वैसे ही विनाश के बाद ही नव निर्मान होता है संबव है निर्मान के पूर होने वाले विनाश का प्रारंब हो गया है निर्ने लो हनवाल क्या करोगे तुम पीछे हटकर अपने प्रभु को असफल सिद्ध करोगे या आगे बढ़कर उनके कार रेको पूर्ण करने के लिए संगश करोगे असमंजस जो भसे कपीराई तब शिव धर्म का मार्ग बताई हनुमत नेश्ख्या राम पे धारे यूत श्री शंकर संग स्विकारे महादेव का डमरू भयंकर नाद उत्पन कर रहा है विलाव रिष्टी का विद्वंस सोचकर पत्बुत रिष्टाई कैसे ये दिव्यसर्प महादेव के धनुष पिनाक में परिवर्सित हो गए हनुमान ने महादेव के पिनाक धनुष का उत्तर देने के लिए उनी के धनुष विजया का आवहन किया महादेव के धनुष के समान दिव्य धनुष का आवहन तो अवश्य किया है हनुमान ने किन तो उनके अस्तरफ प्रभू के दिव्यासरों का तामना कहां कर सकेंगे मेरा अश्यरवात सदैव तुम्हारे साथ है हनुमान कि तु स्मरण रहे ये रण है जिसमें मैं तुम पे भीशन से भीशन प्रहार करूँगा तुम तु क्यों हो हनुमान देख क्या रहे हो उठाओ अपना अस्तर और यूद करो मुझसे मयूर बार धर्म का अधर्म से संकर्ष तो अनेको बार देखा है मैं किन्तु प्रधम बार धर्म को धर्म से युद्ध करते देख रहा पिता और पुत्र दोनों ही अपार्शक्तियों से संपन्न नजाने क्या होगा इस युद्ध का परिना तुम्हारा प्राकरम प्रुमानिव करता है कि किसी उत्तम गुरु से शिक्षा प्राप्त की है तुमने भोले बाबा युद्ध कला में आपसे उत्तम गुरु भला और कौन हो सकता है ये शिक्षा तो मुझे आपसे ही प्राप्त हुई है प्रभू वाव पुत्र आप इस युद्ध में और भी कटिन परिक्षा के लिए प्रस्तुत हो जाओ नाग विशास्त्र रकट हो प्रभू महादेव तो महा विनाशक महा अस्त्र नाग विशास्त्र का प्रियोग कर रहे जब उनका साधार नागवान इतना भेहन करते तो उनका महास्त्र तो अनेक दुना और प्रबल होगा स्वामी के महानाग विशास्त्र का कोई तोड़ नहीं है करुडास्त्र रप्यूस को निरस्त नहीं कर सकता प्रभू के बार्ण ने तो निगल लिया हनुमान के करुडास्त्र को इस अस्त्र का विशैला धुम्र मुझे प्रभावित करने का प्रयास कर रहा है किन्तु मैं अपनी जेतना नहीं खो सकता अनुमान अपना और अपनी सेना की रक्षा कैसे करेंगी यह तो महादेव के अस्त्र का प्रभाव इस ते अपना बचाव कर पाना किसी के लिए भी संभाव नहीं हनुमान भले ही नीलकंट महादेव कांच है किन्तु नागविशास्त्र में तो ब्रहमान के समस्त्य विष का प्रभाव समाहित वो महादेव का ही नहीं मेरा प्री पुत्र है ऐसा कोई विष नहीं जो मेरे पुत्र अनुमान को शत्ती पहुचा सके मेरा आशिरवाद जो है उसके साथ कुछ नहीं होने दुंगे मैं उसे आवशकता होगी तो मैं स्वयम हस्तप छेत करूंग इस युद्ध में अनुमान प्रतीत होता है तुम्हारे गडू रस्तर ने मेरे नागव शास्तर की कुछ शक्ती हर ली अन्यथा इतने समय में तो उसका विष तुम्हारे प्राण हर लेता इतनी सरलता से तुम पराजित नहीं हो सकते क्या अपनी शक्ती भूल रहे हो तुम्हारे शिश्य हो भूल रहे हो के तुम्हे राम काज संपन करना है सकुषल रहेगा हनुमान रक्षित रहेगा हनुमान आपका शिश्य कुछ नहीं भूला भूले बबाबा इतनी सरलता से पराजित स्विकार नहीं करेगा आपका ये शिश्य भूले बाबा आप जो भी बाण चलाएंगे उसका सामना करने का प्रियास करूँगा मैं क्योंकि जब तक हनुमान जीवित है राम काज का पूर्ण होना निश्चित है दान्यो पुत्र अपने अंच रुद्रांच से मुझे यही आशा थी कैसी दुविदा कैसी विड़म बना है ये मैं उसकी रख्षा करने के लिए तत्बन जो मेरे पती मेरे स्वामी के साथ युद्रत है और कोई नहीं मेरा पुत्र है एक स्क्री के लिए इससे अधिक फीड़ा का कारण और क्या हो सकता है कि माहा बिनाशक युद्ध में एक और उसका पती हो और दूसरी और उसका फुत्र अब मेरे रुद्रांच को मेरे रुद्रास्त का सामना करना होगा ये क्या कर रहे है प्रमस्ट अपने ही रुद्रास्त का प्रयोग कर रहे है अपने ही रुद्रांच पर रुद्रास्तु तो वो अस्त्र है जिसमें सभी ग्यारा रुद्रों की शक्ति समाहे थे मैं रुद्रास्तु का आवाहन करता हूँ मैं हर्मान अगने अस्त्र वायू अस्त्र और बरुड अस्त्र का आवाहन करता हूँ पस्त्र विस अस्त्र घुड़ कहा दो सकतला अभाँ है गयारे जड़ को ऑल नवाँ… झाल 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 हमारे अस्त्रों की सम्मलिट शक्ती भी प्रभु के रुद्राश्ट्र का साथ नहीं हनुमान को इस मासंकर से निकलने के लिए कोई और उपाई करना होगा स्रिष्टी का विजवन्स सोच कर देव लोक भैभीच अप्त लड़े भकवान से ये कैसी घैरीच इश्वर होया साधारण मानो धर्म की मर्यादा का पालन जो मीजी लाव और स्वार्थ से उपर उठकर करते हैं वही सफल होते हैं